डियर स्टूडेंट, हमारे Sachchidanand learning channel में आप सभी विद्यार्थियों का पुनः स्वागत है। आइए हम लोग चलते हैं अर्धवार्षिक परीक्षा गृह विज्ञान कक्षा ग्यारहवीं यूपी बोर्ड का ये जो पेपर हुआ है, आइए समझ लीजिए कि किस प्रकार का पेपर है और आपके
तैयारी में जरूर ये हेल्प करेगा। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन बहुविकल्पी टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। प्रारंभ में बहुविकल्पी प्रश्न है, इसके बाद डिस्क्रिप्टिव टाइप का क्वेश्चन है। यहाँ पे पहला दिया है कि भारत में रेशम वस्त्र कहाँ कहाँ निर्मित होता है। चार विकल्प आपके सामने है। देखिए वाराणसी, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उपयुक्त सभी। तो सभी जगहों पे भारत में, इंडिया में रेशम जो है निर्मित होता है। घ वाला राइट हो जाएगा। प्रश्न अगला देखिए, निम्न में से कौन सा मलमल का काव्यात्मक नाम है? मलमल का देखिए बतहवा है, अवेरखा भी है, शबनम है, सभी विकल्प आपका राइट हो जाएगा मलमल को। तीसरा देखिए, कांथा किस प्रदेश की हस्तकला है? कांथा बंगाल की, बंगाल की हस्तकला है। क वाला विकल्प आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न अगला देखिए, कार्य के समी सरलीकरण से बचत होती है, समय, शक्ति, क और ख दोनों हो जाएगा। देखिए कार्य का सरलीकरण से समय की भी बचत होगी और शक्ति का भी बचत होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कार्य सरलीकरण से संबंध है। कार्य सरलीकरण का संबंध देखिए गृह व्यवस्था से होता है। क वाला आपका विकल्प राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब किया गया था? चार विकल्प है, उन्नीस सौ अड़तालीस में किया गया था, एक ख वाला आपका राइट हो जाएगा। इसके बाद आगे चेक करिएगा सतवां क्वेश्चन, जिसमें भोज्य तत्व आवश्यकता से अधिक तथा पौष्टिक तत्व आवश्यकता से कम प्राप्त हो तो वह स्थिति क्या बनती है? तो देखिए वह स्थिति कुपोषण भी बनती है, अल्पपोषण भी होती है। एक क और ख दोनों हो जाएगा, घ वाला राइट हो जाएगा। यदि भोजन ज़्यादा करते हैं तब भी समस्या, कम करते हैं तब भी समस्या। आठवां देखिए, रक्त अल्पता किस तत्व की कमी से होता है? जब शरीर में खून की कमी यानी लौह तत्व की कमी होती है तो खून की कमी होने लगती है। ग वाला आपका राइट हो जाएगा। भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में किया गया था भारत में टेलीविज़न की शुरुआत। क वाला राइट हो जाएगा। शाब्दिक संचार है, शाब्दिक संचार का मतलब है कि बोलना, बोलने से मतलब है, क वाला आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अलेवन देखें, सूत प्रसंस्करण के चरण हैं। सूत प्रसंस्करण में सफाई भी होती है, पूनी बनाना भी होता है, तनुकरण, तानना और बांटना, उपयुक्त सभी हो जाएगा। घ वाला आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन बारह है, सिंथेटिक रेशा है, तो सिंथेटिक रेशा में नायलॉन भी आता है, पॉलिस्टर भी आता है, क्रिलिन भी, उपयुक्त सभी हो जाएगा। थर्टीन देखिए, प्रबंध प्रक्रिया के कितने चरण होते हैं? प्रबंध प्रक्रिया के कुल पांच चरण होते हैं। गौला आपका राइट हो जाएगा। संसाधनों की विशेषता है उसकी उपयोगिता, सुलभता, विनिमयता, उपयुक्त सभी घ वाला राइट हो जाएगा। ज्ञान, उत्प्रेरण, कौशल, समय, ऊर्जा आदि किस प्रकार का संसाधन है? ये ज्ञान, उत्प्रेरण, कौशल, समय और ऊर्जा ये मानव निर्मित संसाधन, मानव संसाधन कहेंगे, क वाले श्रेणी में आ जाएगा। क्वेश्चन सिक्सटीन देखें, स्वास्थ्य जीवन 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 शैली का प्रमुख आधार है। तो स्वस्थ आहार, स्वस्थ आहार पद्धति ही स्वस्थ जीवन शैली का प्रमुख आधार है, क वाला राइट होगा। नेक्स्ट है, बुलिमिया बुलिमिया किस प्रकार की विकृति होती है? ये खान पान की विकृति से रिलेटेड है, क वाला आपका राइट हो जाएगा। बालक को किस अवस्था में मित्र मंडली सहयोग की जरूरत पड़ती है? तो मध्य बाल्यावस्था काल जो होता है, ये क वाला आपका राइट हो जाएगा। लेडी इरविन कॉलेज नामक संस्थान की स्थापना नई दिल्ली दिल्ली में की गई है। एक ग वाला आपका राइट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। और आगे चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन, स्वयं की प्रकृति होती है, स्वयं की प्रकृति जो होती है वो बहुआयामी होती है, ख वाला राइट हो जाएगा। इस तरह से बहुविकल्पी क्वेश्चन थे। अब यहाँ से देखिए अति लघुत्तरीय प्रश्न अटेम्प्ट करने थे। देखिए कपास का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? कपास सर्वप्रथम इंडिया में, भारत में, भारत को ही जन्मदाता मानते हैं। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, समय प्रबंधन की चार खासियत, चार स्थितियां बताइए। तो समय प्रबंधन में जो होता है ना कि कोई भी कार्य का यदि हम समय प्रबंधन कर लेते हैं तो कार्य आसानी से हो जाता है और किसी प्रकार का अतिरिक्त बोझ भी हमारे पर नहीं पड़ता। जैसे योजना बनाना किसी चीज़ का, कोई भी हम कार्य कर रहे हैं तो किसी भी कार्य की हमें पहले योजना बनानी होगी तो समय प्रबंधन होगा। चरम भार अवधि होता है, कार्य वक्र बनाते हैं, विश्राम कब लेना है, कार्य का सरलीकरण कैसे करना है, हाथ और शरीर की गति में परिवर्तन किस प्रकार से करना है, ये सब चीज़ें आती है। और आगे क्वेश्चन देखिए, बृहत पोषक तत्व एवं सूक्ष्म पोषक तत्वों के नाम बताइए। तो बृहत पोषक तत्व का मतलब जैसे कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, वसा है, ये सब चीज़ें हम अपने भोज्य पदार्थों से लेते हैं। इसी के श्रेणी में नाइट्रोजन, फास्फोरस, ये आपका पोटेशियम, कैल्शियम, ये सब चीज़ें बृहद में आती हैं। जबकि सूक्ष्म की बात करेंगे तो सूक्ष्म में जैसे लौह तत्व की हमारे शरीर में कमी होनी चाहिए, आयरन की कमी नहीं होनी चाहिए, विटामिन कुछ होते हैं ए बी सी डी, इन सब का ये जो चीज़ें सूक्ष्म चीज़ें होती हैं बहुत ही आवश्यक है। इन सभी के अभाव में कोई न कोई हमें रोग अटैक कर सकता है। आगे क्वेश्चन है देखिए, कुपोषण किसे कहते हैं? कुपोषण का मतलब होता ही है शरीर में जब उचित रूप से खान पान न मिले, पौष्टिक पदार्थ न मिले तो हमारा शरीर विकृति हो जाता है, कोई न कोई उसमें डिजीज आ जाती है उचित खान पान के अभाव में जो संतुलित भोज्य पदार्थ है। अगला है संतुलित आहार किसे कहते हैं? तो वही चीज़ है कि संतुलित आहार का मतलब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, मिनरल्स, ये सब चीज़ों होना जरूरी है हमारे भोज्य पदार्थ में। Next question number twenty six देखिए, फुलकारी क्या है? फुलकारी एक प्रकार की कला है, कढ़ाई वाली कला है जो कि खास करके पंजाब में काफ़ी फेमस है। आगे क्वेश्चन है, कार्य सरलीकरण के चार तरीके बताइए।
देखिए, कार्य सरलीकरण से क्या होता है कि सही उपकरण का हम इस्तेमाल कर कर पाते हैं, समय का सही प्लानिंग हो पाती है, कार्य विश्लेषण कर पाते हैं, स्थल का भी मुआयना कर पाते हैं। नेक्स्ट है, संचार क्या है? तो संचार का मतलब संचार माध्यमों के चार कार्य बताना है। उसके पहले ये संचार क्या है, ट्वेंटी एट क्वेश्चन। संचार का मतलब कि अपनी भावना, विचार, विचारों को दूसरों तक आदान प्रदान करना, पहुंचाना संचार कहलाता है। और संचार माध्यम जैसे रेडियो है, टेलीविज़न है, दूरदर्शन, ये सब चीज़ें, न्यूज है, अखबार है, संचार माध्यम होते हैं, मोबाइल भी है। तो संचार माध्यम का कार्य यही है कि एक जगह की सूचना को दूसरे जगह पहुंचा देना, फिर माने वहाँ से फीडबैक लेना, मनोरंजन कराना, ये सब तमाम एजेंडों वाले कार्य, प्रोग्राम तमाम, ये संचार माध्यमों के कार्य होते हैं। इसको आप डिटेल में चेक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए क्या पूछा है कि टाई एंड डाई किसे कहते हैं। देखिए, टाई एंड डाई एक विशेष प्रकार की कला है, रंगाई की विधि है, हाथ से रंगाई की विधि है। जैसे कपड़ों को रंगाई करना है तो इसमें एक ऐसी व्यवस्था होती है कि रंग में उसको डुबोया जाता है ताकि वो जो कलर है या उसका जो पैटर्न है, नमूना है, उस कपड़े पर आ जाए और कपड़ा देखने में अच्छा लगे। नेक्स्ट थर्टी वन क्वेश्चन है, समय प्रबंधन का सिद्धांत बताइए। देखिए, समय प्रबंधन या समय प्रबंध तो इसीलिए किया जाता है ताकि हमारा समय की कम बचत हो और समय का बचत हो, अधिक समय न लगे उस कार्य को करने में और किसी प्रकार का हमारे पर उबाऊपन या भार, भार कार्य का बोझ न पड़े, इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है समय का प्रबंध करना। और बीच-बीच में तमाम समय के प्रबंधन के अनुसार तमाम मनोरंजन जैसे कार्य भी होते रहते हैं। आगे देखिए पूछा है कि स्थान नियोजन के किन्हीं चार सिद्धांतों का जिक्र करें। देखिए, स्थान नियोजन का मतलब है कि कोई भी हम काम करते हैं तो ज़रूर कोई न कोई स्थान फिक्स होता है। कोई कहाँ काम करता है, कोई घर पे करता है, किसी को ऑफिस जाना पड़ता है, किसी को बाहर। तो स्थान नियोजन कार्य में बहुत ही मदद करता है। कहीं-कहीं एकांतता आवास होता है, एकांत में होता है, खुलापन भी होता है, स्वरूप कैसा है, विभिन्न प्रकार के कमरों की कैसी स्थिति है, ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं स्थान नियोजन में। नेक्स्ट है कि रेशम के महत्वपूर्ण केंद्रों के बारे में बताना है। रेशम देखिए, रेशम हमारे इंडिया में, बिहार में, असम में, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, तमाम भागों में रेशम का उत्पादन होता है और इससे तमाम लाभ होते हैं और यह एक बहुत ही बड़ा व्यापार भी है, व्यवसाय भी है। इसके बारे में आप डिटेल में स्टडी करके चलें। स्वास्थ्य से आप क्या समझती हैं? तो हमें देखिए शारीरिक तौर पर, मानसिक तौर पर, संवेदनात्मक तौर पे निरोग रहना ही स्वास्थ्य कहलाता है।
और जब हम स्वस्थ रहते हैं तभी अच्छे कार्य का, कार्य को हम सिद्ध कर सकते हैं, कार्य को कर सकते हैं। नेक्स्ट पूछा है कि पोषक तत्व किसे कहते हैं, उनके नाम बताइए। तो पोषक तत्व का मतलब ऐसे सूक्ष्म तत्व जो हमारे शरीर में स्वास्थ्य के लिए आवश्यक होते हैं, जैसे जो भी हम भोज्य पदार्थ ग्रहण करते हैं तो वह तत्व जो कि हमें निरोग रखता है, उन सूक्ष्म तत्वों को पोषक तत्व कहते हैं। प्रोटीन है, वसा है, विटामिन्स है, मिनरल्स हैं। प्राकृतिक प्रदेशों, देशों का वर्गीकरण कीजिए। ये देखिए क्वेश्चन प्राकृतिक प्रदेशों यानी कि देश प्रदेश की बात कर रहा है, यानी कि तमाम भौगोलिक स्थितियों जैसी है, आप इसको देख लेंगे। जैसे तमाम हमारे देश की अलग-अलग स्थितियाँ अलग-अलग जलवायु विशेषता के आधार पर है। जैसे कि कहीं रेगिस्तानी क्षेत्र है तो दक्षिणी क्षेत्र है, सिंधु और गंगा का क्षेत्र है, विस्तृत पर्वतीय क्षेत्र है, अलग-अलग भूभाग होते हैं, इसको आप देख लेंगे। आगे देखिए किन्हीं दो मानव संसाधनों के बारे में बताना है। मानव संसाधन का मतलब है कि ज्ञान है, ऊर्जा है, ये सब मानव संसाधन होते हैं और मानव निर्मित तमाम संसाधन इसमें आते हैं। आगे देखिए मादक पदार्थों के सेवन से हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। देखिए मादक पदार्थों के सेवन से हमारा जो शरीर है वो मानसिक और शारीरिक तौर पर तमाम विकृतियों से जकड़ जाता है और हम अवसाद तथा चिंता का शिकार हो जाते हैं। आगे है किशोरावस्था के बारे में संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो किशोरावस्था एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें जो बड़ी ही संवेदनशील वाली अवस्था मानी जाती है। इसमें अमूर्तता पाई जाती है, कल्पना होती है और मानसिक तनाव में भी होता है, इसमें उथल पुथल होता है, विरोधाभास भी इस आयु में पैदा होती है। आगे देखिए पूछा व्यायाम से क्या लाभ है। तो व्यायाम एक ऐसी गतिविधि है जहाँ से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, निरोग रहता है और हम अपने कार्य के प्रति रुचिपूर्वक मन लगा करके निष्पादित करते हैं। आगे यहाँ से देखिए दीर्घ उत्तरीय संतुलित आहार से क्या समझती हैं। संतुलित आहार से हमें अपने आप को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं अथवा किशोरावस्था में विकास के दौरान भावात्मक परिवर्तनों को का जिक्र करना है अथवा शैशव काल और प्रारंभिक बाल्यावस्था में स्वयं के विकास को स्पष्ट कीजिए। देखिए कितना इंपॉर्टेंट अच्छे क्वेश्चन आए हुए हैं, आप इन सभी को अच्छे से जो है प्रिपेयर करें। आगे है किशोरावस्था में स्वयं की भावना की विशेषताओं को बताना है। अगला है संचार प्रौद्योगिकी क्या है और संचार प्रौद्योगिकी का क्लासिफिकेशन वर्गीकरण कीजिए। तो संचार जो है जो संचार प्रौद्योगिकी है यह एक ऐसा माध्यम है जिसमें किसी भी सूचना को, ज्ञान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक प्रेषित किया जाता है या फिर फीडबैक लिया जाता है। जैसे रेडियो है, टेलीविज़न है, दूरदर्शन इस इत्यादि ये संचार प्रौद्योगिकी के माध्यम है। आगे पूछा है कि कसीदा करी कसीदाकारी क्या है, कसीदाकारी क्या है और विभिन्न प्रदेशों के कसीदाकारी के बारे में बताइए। तो देखिए इस कसीदाकारी एक कला है, एक कढ़ाई है। जैसे सुई और तमाम सुई जैसे औजार का प्रयोग करके हम जो है कपड़ों पर कढ़ाई करते हैं ना, कढ़ाई करते हैं रेशम से, सूत से या चांदी के धागों से, स्वर्ण से कपड़ों की सतह पे हम तमाम प्रकार की कलाकृतियाँ बनाते हैं जो कि देखने में अच्छा लगता है। इसी कला को कसीदाकारी कहा जाता है। हमारे देश के तमाम प्रांतों में, तमाम क्षेत्रों में अलग-अलग कसीदाकारी की जाती है और यह एक व्यवसाय है। मार्केटों में उन अच्छे सजावटों को बेच करके हम अपना बिजनेस चला सकते हैं। तो इसके बारे में आप ही अच्छे से पढ़ कर जाएँ। So very very thanks.